नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव केके पाठक की गाज अब जो है नवनियुक्त शिक्षकों पर गिरने वाली है। दरअसल केके पाठक लगातार शिक्षा व्यवस्था में सुधार को लेकर कई फरमान जारी करते रहे हैं और एक बार फिर से नवनियुक्त शिक्षकों के लिए एक फरमान जारी किया गया है। ये फरमान उन नवनियुक्त शिक्षकों के लिए है जो बिना बताए अब स्कूलों से गायब नजर आ रहे हैं। क्या है पूरी खबर, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। सरकारी टीचर की नौकरी ज्वाइन करने के बाद जो मास्टर साहब गायब हैं उनके लिए एजुकेशन डिपार्टमेंट ने नया नोटिस जारी किया है। इसमें साफ-साफ कहा गया है कि सात दिन के भीतर स्कूल ज्वाइन कीजिए, वरना अखबार में नोटिस निकालकर नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाएगा। स्कूल से गायब रहने वाले ऐसे टीचरों के लिए शिक्षा विभाग की ओर से चार कैटेगरी बनाया गया है। निदेशक यानी कि माध्यमिक शिक्षा कन्हैया प्रसाद की ओर से ये नोटिस जारी किया गया है। पहली कैटेगरी वैसे विद्यालय अध्यापक जिन्होंने औपबंधिक नियुक्ति पत्र लिया लेकिन विद्यालय पदस्थापन पत्र नहीं लिया, उनके लिए समाचार पत्र में सूचना और व्यक्तिगत पत्र देते हुए निर्देश दिया गया कि सात दिनों के अंदर योगदान नहीं देने पर यह माना जाएगा कि वो नियुक्ति के बाद कार्य करने के लिए इच्छुक नहीं है और उसी के अनुसार उनके संदर्भ में आयोग द्वारा की गई अनुशंसा और इनका औपबंधिक नियुक्ति पत्र को पत्र को रद्द कर दिया जाएगा। सूचना में निर्धारित समय अवधि पूरा होने के उपरांत भी जो योगदान नहीं देते हैं उनका अनुशंसा और नियुक्ति पत्र को समाप्त करने की कार्रवाई की जाएगी। दूसरी कैटेगरी वैसे विद्यालय अध्यापकों जिन्होंने नियुक्ति पत्र लिया और विद्यालय पदस्थापन पत्र भी लिया लेकिन विद्यालय में योगदान नहीं किया, उनके लिए समाचार पत्र में सूचना और व्यक्तिगत पत्र देते हुए निर्देश दिया गया कि सात दिनों के अंदर योगदान नहीं देने पर यह माना जाएगा कि वो नियुक्ति के उपरांत कार्य करने के लिए इच्छुक नहीं है। उसके अनुसार उनके संदर्भ में आयोग की ओर से की गई अनुशंसा और इसका औपबंधिक नियुक्ति पत्र को रद्द कर दिया जाएगा। सूचना में निर्धारित समय अवधि पूरा होने के बाद भी जो योगदान नहीं देते हैं उनका अनुशंसा और नियुक्ति पत्र को समाप्त करने की कार्रवाई की जाए। तीसरी कैटेगरी वैसे विद्यालय अध्यापक जिन्होंने नियुक्ति पत्र लिया और विद्यालय में योगदान भी किया लेकिन उनके योगदान की स्वीकृति कंप्यूटर सिस्टम पर नहीं हुई और वे एब्सकॉन्डर है। बता दें कि उनके लिए जो विभाग ने तैयारी की है वो इसका कारण पृछा भेजा जाए कि नियुक्ति के उपरांत विद्यालय की योगदान करने के पश्चात वो अपने कार्यस्थल से अनुपस्थित है। अगर वो सात दिनों के अंदर योगदान नहीं करते हैं तो इसे उनकी कार्य करने की अनिच्छा मानते हुए उनकी नियुक्ति समाप्त कर दी जाएगी। इस हेतु विभागीय कार्रवाई चलाने की आवश्यकता नहीं है।
चौथी कैटेगरी वैसे विद्यालय अध्यापक जिन्होंने नियुक्ति पत्र लिया और विद्यालय में योगदान भी किया और उनका योगदान कंप्यूटर सिस्टम पर भी स्वीकृत भी हो गया है और अब वे एब्सकॉन्डर हैं। विभागीय की तैयारी ऐसे शिक्षकों के लिए है कि उन्हें शोकॉज करते हुए निलंबित किया जाए और विभागीय कार्रवाई चलाते हुए दो माह के अंदर बर्खास्तगी की कार्रवाई पूर्ण की जाए। तो देखिए, बीपीएससी से चयनित नवनियुक्त शिक्षकों पर एक बार फिर से शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव केके पाठक की गाज गिरी है और केके पाठक ने ऐसे शिक्षक जो कि बिना बताए अपने स्कूलों से गायब है, उन पर अपना डंडा चलाया है और सख्त से सख्त कार्रवाई करने की बात कही है। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें news4nation.